अगर्था आपका हमारी यूटूब चैनल इंडस्ट्रिल गुरू में दोस्तो आज की वीडिया में हम देखेंगे थर्मो कपल के बारे में दोस्तो इस वीडिया में हम जानेंगे थर्मो कपल का वरकिवे निसपल और उसके साथ जो डिफरेंट गवर्नी लॉज हैं थर्मो कपल के उसके बारे में तो आएए दोस्तो शरू करते हैं यहां पर मैंने एक स्केमिल्टिक डाइग्राम बना रखा है दोस्तो जिससे आप बहुता नहीं होगी थर्मो कपल के बारे में समझने में थर्मो कपल बेसिकल होता क्या है दोस्तो थर्मो कपल इस या कंपोजिजन रख डू मेटर्स मतलब कि थर्मो कपल दो मेटर्स से मिलके बना होता है दो डिफरेंट मेटर्स से मिलके बना होता है जिसको मैं एक साथ जब जॉइन करता हूं तो एक जंक्शन का फॉर्मेशन हो तो इस temperature difference के बज़ा से, इसके temperature को मैं TH बोलता हूं, इसके temperature को मैं TR बोलता हूं, तो इस temperature difference के बज़ा से दोस्तो एक EMF का generation होता है या formation होता है, तो यही है thermokapal का हमारा basic working principle की यह कैसे temperature, sorry, कैसे output voltage का formation हो रहा है दोस्तों, तो इसका governing principle, sorry, governing law कह लिजिए कि जो voltage है वो EA by B, what is EA by B कहने का मतलब है कि यह हमारा thermal coefficient है, thermal coefficient of A metal with respect to B metal, तो यह thermal coefficient जो है, यह हमारे A metal और B metal की property है, तो यह material पर depend करता है, और delta T कहने का मतलब है दोस्तों, कि यह hot junction और यह cold junction या reference junction के बीच का, जो difference है, वो यहाँ पर delta T के है, तो यह जो formula है, इससे मैं calculate कर सकता हूं, output voltage क्या होगा, तो दोस्तों, यह तो हुआ हमारा thermocouple का working principle, और यह जो law है, कि जब मैं दो different metals को एक function पर रखूँगा, और उसकी across मैं एक temperature difference generate करूँगा, तो एक voltage generate होगा, इस law को हम C-Bake effect कहते हैं, क्योंकि C-Bake ने इसको ढूंडा था, अविसकार किया था, तो दोस्तों, अभी देखिए thermocouple का output voltage है, वो depend कर रहा है, सिर्फ और से difference of temperature पर और कौन सा material मैं use कर रहा हूँ, उस पर यह depend कर रहा है, हमारा thermocouple का output voltage, अब देखते हैं, laws of thermocouple के बारे में, दोस्तों, तीन laws होते हैं, thermocouple के, पहला law जो है, उसको हम law of homogeneous material के नाम से जानते हैं, law of homogeneous material कहने का मतलब यह ह दोस्तों, कि हमारा यह जो material है, यह सेम है, और इसकी बीच में यहाँ पर एक temperature मालेजे कि T1 यहाँ अपलाई करता हूँ, यहाँ T2 अपलाई करता हूँ, तो क्या होगा दोस्तों, यह जो temperature में अगर difference यहाँ आ भी रहा है, तो यह कुछ effect नहीं करेगा हमारे इस output voltage को, क्या क अगर दूसरा लोग की बात करो, तो law of intermediate material, law of intermediate material कहता है दोस्तों, कि मैं अगर बीच में, sorry, मैं थोड़ा से इसको erase कर रहा हूँ, अगर मैं बीच में यहाँ पर कोई तो तीसरा metal use करो, metal C कहके, तो यह metal कहके, अक्रोस अगर मैं temperature T1 और T2 दे रहा हूँ, तो हमारे voltage को यह affect क करेगा, यह metal C, तो यह हो गया अपना law of intermediate material, अब तीसरा law है कि क्या है दोस्तों, कि law of successive or intermediate temperature, यह कहने का यह मतलब है दोस्तों, कि अगर मैं, sorry दोस्तों, अगर मैं यह माल लिजे, कि यह अपना T1 temperature है, यह T2 temperature है, यह अपना, एक नट दोस्तों, यह अपना T3 है, यह अपना T T1 है, और यह अपना एक और image बनेगा, यह इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि, super position type का यह law है, कपी easy है, T2 और यह T3, तो दोस्तों, कहने का यह मतलब है कि, यह T1, T2 से भी metal है, metal A और metal B, sorry दोस्तों, metal A, metal B, यह भी A और B, और यह भी A और B, तो अभी क्या हुआ दोस्तों, कि जो T1, T2 के बीच का जो मान लेजे कि हमारा जो output voltage आया, उसको B1 नाम दिया, T2, T3 के बीच का जो output आया, उसको B2 नाम दिया, और यह T1, T3 को मैंने B3 नाम दिया, तो दोस्तों, कहने का यह मतलबा कि, जो B3 होगा, वो B1 प्लस B2 के बराबर होगा, समझ पार है, दोस्तों, कहने का क्या मतलब है, कि जो output है, उसको मैं sum करके भी लिख सकता हूँ, जो देखिए, अगर मैं T1 और T3 temperature difference अपलाई करता हूँ, semi-metal के बीच में, तो हमको B3 मिल रहा है, और मैंने यहां पर कहा कि, एक बार T1, T2 किया, अपलाई, फिर नेक्स टाइम में T2, T3 अपलाई किय तो इस दोनों का जो sum है, वो हमारे इस भीथरी के बराबर आएगा, तो यह है हमारा तीसरा लो दोस्तों, अभी अगर आपको और भी कुछ डाउट आ रहा है अभी थर्मकपल के laws को related, कि यह कैसे आते हैं, कैसे proof किये जाए इनको, तो मैं आगे आने वाले वीडियो में important points है, कि किस principle पर काम करता है, किस effect पर काम करता है, थर्मकपल हमारा, सीबे की effect पर काम करता है, तो यह अभी तक खे लिए जो आपके interview point of view से देखा जाए, तो इतना ही important point है दोस्तों, आगे अगर आपको कुछ और जानना है इस वाले वीडियो से regarding, तो हमारे comment box में, please comment कर द कुछ की सेखा है पिनके दोस्तों, काम के दे हैं काम करता है, कुछ से प्यां है।